राधे राधे दोस्तों, राधे राधे सभी को नमस्कार, सभी को राधे राधे। क्या हाल चाल है आप सभी लोगों के और कैसे हैं आप सभी लोग मेरे भाई? एक बार जल्दी से फटाफट आएंगे और बताइए क्या मेरी आवाज़ प्रॉपर आ रही है, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? चलिए भाई कमेंट को थोड़ा जूम कर देना। ओ भैया कंप्यूटर महोदय कहाँ चले गए? कंप्यूटर महोदय भैया फुर्र हो गए हैं, कमेंटुआ में छोटा छोटा दिखाई दे रहा है। ओ भैया कंप्यूटर महोदय, ओ भैया कंप्यूटर महोदय, अरे ओ कंप्यूटर महोदय भैया, ए भैया फरार हो गए ये। अब कमेंटुआ पास जाके देखना पड़ेगा, वरना सबका प्रणाम नहीं लिया तो गुस्सा आ जाएंगे लौंडे सब। नमस्कार नमस्कार, good evening good evening, Radhe Radhe. चलिए सभी को राधे राधे, सभी को राधे राधे, है ना, सभी लोगों को राधे राधे है। नैना सिंह राधे राधे, शिखा राय नमस्कार राधे राधे, अंकिता राधे राधे। चलिए हाँ चलिए मेरे भाई, तो सभी को राधे राधे है। अमित सहरसा बिहार राधे राधे। आइए मेरे भाई, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि bihar daroga और बिहार पुलिस के लिए मेरे भाई याद रखिएगा ये क्लास आप सभी लोग जानते हैं कि ये क्लास आपकी जो भी बच्चे bihar SI की तैयारी कर रहे हैं, bihar SI और पुलिस री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, police constable, police constable re exam की तैयारी कर रहे हैं, ये सभी के लिए क्या है ये मेरे भाई क्लास इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक तो आपकी बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए और bihar SI के लिए, दोनों के लिए क्लास आप लोग अटेंड कर सकते हैं। अगर आप लोग BSSC की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोग बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं मेरे भाई, ठीक है, टेन प्लस टू की। तो ये क्लास है दरोगा के नाम से, लेकिन बेनिफिट तीनों के लिए होगा, ठीक है। चलिए मेरे भाई, राधे राधे सभी को, राधे राधे सभी को नमस्कार। आइए पहले प्रश्न पे चलेंगे हम लोग यहाँ पे और साथ में आपको देंगे जबरदस्त पोल मेरे भाई। आइए तो पहला प्रश्न आपके सामने आ गया, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? जो हड़प्पा काल की मेरे भाई मुद्राएं हैं उसमें किस पदार्थ का प्रयोग किया गया था? आंसर बताओ यहां पे क्या होगा। देखो हड़प्पा का मेरे भाई एक स्थल था लोथल, एक स्थल था मेरे भाई हड़प्पा का, क्या नाम था उसका? लोथल।
तो लोथल जो स्थल था मेरे भाई, यहाँ से फारस की मुद्राएं प्राप्त हुई थी। किसकी प्राप्त हुई थी मेरे भाई? फारस की मुद्राएं प्राप्त हुई थी यहाँ से, है ना। लोथल से क्या प्राप्त हुई थी? फारस की मुद्राएं यहाँ से प्राप्त हुई थी। तो आपसे प्रश्न पूछ रहा है, कह रहा है कि किस मुद्रा का, किस चीज का प्रयोग किया गया था। ऑप्शन है यहाँ पे सेल खड़ी, कांसा, तांबा और लोहा। तो मेरे भाई याद रखिएगा ये बहुत ही यूनिक प्रश्न है। इस प्रश्न का आंसर होगा सेल खड़ी। क्या होगा मेरे भाई? सेल खड़ी का प्रयोग किया गया था। तो A will be the correct option, ठीक है, ए यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा, A will be the correct option. Clear है मेरे भाई? चलिए बहुत बढ़िया, ए लॉक कर दिया है और ए यहां पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? कांस्य युगीन सभ्यता थी, नौपाषाण थी, पुरापाषाण थी या लौह युग की सभ्यता थी? जो आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन है ये किस युग की सभ्यता थी? भैया कंप्यूटर, भैया कंप्यूटर वो थोड़ा जूम कर दो, जूम कर दो और एक बढ़िया सी गर्मा गर्म कॉफी भिजवा देना यार, है भैया, एक कॉफी भिजवा देना, कॉफी है। हाँ, क्या आंसर होगा मेरे भाई? देखो सारे के सारे दिग्गज लोग इस प्रश्न का आंसर बताने लगे हैं, है ना। क्या आंसर होगा मेरे भाई? तो आप लोग जानते हैं सर ये कांस्य युगीन सभ्यता थी, है ना, सभी लोगों को पता है सर ये कांस्य युगीन सभ्यता थी। कौन सी सभ्यता थी मेरे भाई? ब्राउन एज, यहाँ पे हम इसको कह सकते हैं ब्राउन एज ये सभ्यता थी। तो राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई इसका? A will be the correct option हो जाएगा, ठीक है। इक्यानवे परसेंट लड़कों ने इस प्रश्न का आंसर सही दिया है और ये काफी अच्छी बात है, है ना। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे इनका मुख्य व्यवसाय क्या था? व्यापार था, पशुपालन था, शिकार था या फिर कृषि थी, एग्रीकल्चर। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यापार क्या था भाई, बताइए। हाँ भाई, क्या व्यापार था सिंधु घाटी सभ्यता के मुख्य लोगों का, बताइए मेरे भाई, क्या इनका मुख्य व्यवसाय था? तो अब यहां पे देखो, अब यहां पे डाउट क्रिएशन होगा और मुझे पता है कि डाउट कहां कहां पर क्रिएशन होगा, ये मैं अच्छी तरीके से जानता हूं, क्योंकि आप लोग सिर्फ दो ही चीजों में देखो, आप लोग कहेंगे सर पशुपालन तो था नहीं, एनिमल हस्बेंड्री तो था नहीं और शिकार भी नहीं था। अब यहां पे कौन बनेगा करोड़पति स्टार्ट हो गया, दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया, अब दो ही ऑप्शन बचे हैं मेरे भाई। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो मेरे भाई एक मुख्य व्यवसाय कह लो या कह लो मेरे भाई कि जो ऑक्यूपेशन था इनका मेरे भाई, वो क्या था? वो था व्यापार, बिजनेस था मेरे भाई। क्या था मेरे भाई? व्यापार था, बिजनेस था। तो ए यहां पे आंसर सुटेबल रहेगा, ए आंसर यहां पे करेक्ट रहेगा। तो ए आंसर को हमने दिया और हम लोग क्या किए, आगे बढ़ गए मेरे भाई, ठीक है, याद रखिएगा ए व्यापार यहां पे राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट पे आइए मेरे भाई, अगला क्वेश्चन यहां पे आपके सामने कह रहा है और प्रश्न कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। जो हड़प्पा सभ्यता थे मेरे भाई वो निवासी थे, और वो कहाँ के निवासी थे मेरे भाई? या तो वो ग्रामीण सभ्यता के थे, शहरी सभ्यता के थे, यायावर या खाना बदोश थे यहाँ पे, या फिर ये जनजातीय थे। जो हड़प्पा सभ्यता के लोग निवास करते थे माइनली अगर मैं बात करूं तो वो कैसे थे मेरे भाई? ग्रामीण प्रकार के थे, शहरी थे, यायावर थे या फिर जनजातीय थे, कैसे थे हड़प्पा सभ्यता के निवासी? तो आप जब हड़प्पा सभ्यता, और मैं हड़प्पा सभ्यता पढ़ा भी रहा हूं आप लोगों को दोपहर साढ़े ग्यारह बजे वाली क्लास में, है ना, उस पर मैंने इस चीज का जिक्र भी किया हुआ है, है भाई, उस चीज का मैंने क्या किया हुआ है, जिक्र भी किया हुआ है, तो आपको उस चीज पता भी होगा, है ना। तो याद रखिएगा, आप सभी लोग जानते हैं कि सर हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे थे, गुरुजी शहरी निवासी थे, तो बी ऑप्शन टिक करिए और आगे बढ़ जाइए दनादन, है ना। इकहत्तर परसेंट लोगों ने सही आंसर दिया है, बाकी के बाकी के लोग अभी क्या कर रहे हैं, अभी जादू टोना में बिजी हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के जो घर थे वो किसके बनाए जाते थे मेरे भाई? ईंट के बनाए जाते थे, बांस के, पत्थर के और फिर लकड़ी के। जो सिंधु घाटी सभ्यता के घर थे, कॉफी है ना कि चाय है? कॉफी, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के जो घर थे वो किसके बनाए जाते थे बताइए। देखेंगे मेरे भाई कितने लोग इसका आंसर दे पाते हैं, बताओ भाई। सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो जो अपने घर बनाते थे कैसे थे? तो घरों की मैंने पद्धति आपको बताई है, घर की पद्धति भाई मैंने आपको आज सुबह की क्लास में घर की पद्धति बताई थी कि ग्रीड पद्धति है। कैसी पद्धति है मेरे भाई? ग्रीड पद्धति, है ना। कैसी पद्धति है मेरे भाई? तो आज सुबह ही मैंने आपको बताया था कि गुरु ये कैसी पद्धति, ग्रीड पद्धति। तो सिंधु सभ्यता के <coughs> जो <coughs> घर बनाए जाते थे मेरे भाई वो कैसे होते थे? ईंटों के होते थे मेरे भाई। A will be the correct option, ठीक है, ए यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। और याद रखिएगा ये जो क्लास मैं आपकी ले रहा हूं ना, ये जो मैं आपकी क्लास ले रहा हूं, ईटा का ना केशव, बहुत बढ़िया, ये जो मैं आपकी क्लास ले रहा हूं ना, इसकी जो पीडीएफ्स है वो आपको मिलेंगी। और आप याद रखिएगा डेली पे डेली इसका रिवीजन करते रहिए, क्योंकि सैटरडे को मैं सारे के सारे क्वेश्चंस रिवीजन भी कराने वाला हूं, ठीक है। सैटरडे को सारे क्वेश्चन रिवीजन हो जाएंगे जो मैंने अभी दो तीन दिन में कराए हैं, तो आप लोग रिवीजन करने से पीछे मत हटिएगा मेरे भाई। तो A will be the correct option, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के जो घर बनाए जाते थे किसके बनाए जाते थे मेरे भाई? वो ईंटों के बनाए जाते थे, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन कह रहा है मेरे भाई यहाँ पे, और प्रश्न बहुत ही शानदार क्वेश्चन है यहाँ पे कि हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? मुद्राएं या करेंसी के, कांसे के औजार, कपास और जौ। हड़प्पावासी जो थे वो किस उत्पादन में सर्वप्रथम थे? यहां पे सर्वप्रथम की बात कर रहा है मेरे भाई, तो सोच समझ के ही आंसर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। यहां पे बात किसकी कर रहा है? वो सर्वप्रथम की कर रहा है, कह रहा है कि सर्वप्रथम थे। बताइए, बताइए मेरे भाई क्या आंसर होगा? ये जो हंस रही है दुनिया, मेरी नाकामियों में ताने कस रही है दुनिया, मेरी सारी खामियों पे। हाँ भाई, हाँ, अब यहां पे देखो मामला गड़बड़ाने लगा तुम लोगों का। हाँ हाँ मामला गटसा सर आप क्या, ये क्या बच्चा लिख के भेज दिया ऊपर, मैं भूल गया। गोलगप्पा भटूरे आप सुबह परीक्षा, हाँ डाल दूंगा भाई, मुझे पता है। आज मैंने कुछ उसमें बुक्स वगैरह डाली हुई हैं, है ना, उनको पहले देखो, फिर और भी बुक्स कर दूंगा। पहले जो मैं देखो कपास यहाँ पे, कॉटन यहाँ पे आइटम्स होगा। याद रखिएगा मेरे भाई, अगर आप चीजों का पालन कर रहे हो ना जो मैं आपको बता रहा हूं, तो फिर आपके लिए वो बेनिफिट होगा। ऐसे तो आप लाखों हजारों ग्रुप्स में जुड़ जाइए, कोई मतलब नहीं है। आप समझ रहे हो कि नहीं? ऐसे तो आप लाखों हजारों करोड़ों ग्रुप्स में जुड़ जाइए, कोई मतलब नहीं होगा। लेकिन जो मैं आपको दे रहा हूं, जैसे मैंने आपको कोई पीडीएफ दे दी, जैसे मैंने आपको कुछ भी दे दिया, तो समझ जाइए कि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसको आप चाहे लिखने की कोशिश कीजिए, उसको उसको आप चाहे लिखिए, चाहे उसको समझिए, है ना, तो वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए। अगर आप उसको ऐसे ही ले लोगे हल्के में, अरे गुरुजी क्या होगा सब ऐसे ही, फिर तो ऐसे ही रह जाएगा, फिर वो, फिर उसका कोई बेनिफिट नहीं निकलेगा। नेक्स्ट पे आइए, कह रहा है मेरे भाई कि यहां पे देखो क्वेश्चंस, ठीक है। अब यहां पे प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? अफगान, मंगोल, अरब और तुर्क। बताओ क्या आंसर होगा, बताइए मेरे भाई क्या आंसर होगा। और कल से एक सुविधा मैंने और कर दी, क्या कर दी, अपने हैंड रिटन नोट्स भी आपको जो मैं रोजाना लिखता हूं ना, सुबह सुबह, कभी सुबह सुबह जो मैं रोजाना लिखता हूं वो लिख के कल से उसमें भी पोस्ट कर दिया करूंगा, है ना। अब मैं क्या लिखूंगा मुझे खुद नहीं पता, लेकिन आपके एग्जाम ओरिएंटेड ही रहेगा वो। हाँ देखो मेरे भाई, अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था। अब यहां पे मुस्लिम्स की अगर बात कर देता वो, है ना, तो अब यहां पे अफगान है, मंगोल है, अरब है और तुर्क है। तो अगर प्रश्न के अकॉर्डिंग हम लोग बात करें यहां पे, तो अरब यहां पे राइट ऑप्शन होगा मेरे भाई, क्योंकि अरबों ने सबसे पहले आक्रमण किया था। अगर आप ऐसे देखेंगे तो यहां पे अरबों ने ही क्या किया था, सबसे पहले आक्रमण किया था, तो यहां पे अरब होगा, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम ने सबसे पहले आक्रमण किया था मेरे भाई, ठीक है। हाँ भाई क्लियर है, याद रखिएगा, हाँ बिल्कुल क्लियर है मेरे भाई। चलिए अरब यहां पे राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन यहां पे कह रहा है मेरे भाई, देखो कितना प्यारा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से पृथ्वीराज रासो किसने लिखा था? जो पृथ्वीराज रासो है मेरे भाई वो किसने लिखा था? याद रखिएगा मेरे भाई कि पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसने लिखा था? पृथ्वीराज रासो। अगर हम लोग बात करें भवभूति, जयदेव, चंद बरदाई और बाणभट्ट। जो आपका पृथ्वीराज रासो है वो किसने लिखा था? ये पृथ्वीराज तृतीय को हम लोग कहते हैं, है ना, जिसने तराइन का युद्ध लड़ा था। हाँ, शब्द बेदी बांध, हाँ शब्द बेदी बांध भी आप जिसका जिक्र करते हैं।
हाँ भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लाजवाब, अति उत्तम। चलिए, तो क्या आंसर होगा मेरे भाई इस प्रश्न का? तो याद रखिएगा इस प्रश्न का राइट ऑप्शन होगा मेरे भाई चंद बरदाई। क्या होगा मेरे भाई? तो आप कहेंगे sir Chand Bardai will be the correct option. मजा आ रहा है पढ़ने में तो एक बार ना सभी लोग बोलेंगे राधे राधे। अगर सभी को अच्छा लग रहा है एक बार राधे राधे बोलेंगे और निमंत्रण पत्र सभी को भेज देंगे। देखिए मेरे भाई बात सुनिए, एक दिन में कोई भी राजा सहनशाह नहीं बनता है, लेकिन एक दिन में एक मिनट में लिया गया डिसीजन आपकी जिंदगी बदल देता है। बात समझ रहे हो कि नहीं? तो ये सेशंस ये समझ जाइए, मैंने बिहार पुलिस में पूरी दम लगा दी थी आप लोगों के लिए और फिर से मैं पूरी दम लगा रहा हूं। इसीलिए बिल्कुल बेसिक से मैंने क्वेश्चंस को स्टार्ट किए हैं। अभी क्वेश्चंस का लेवल धीरे धीरे करके आपको आगे दिखने लगेगा, है ना। तो आप लोग एक बार सभी के पास क्या करेंगे, सभी के पास मेरे भाई आप लोग निमंत्रण पत्र भेज देंगे जो बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, bihar daroga की कर रहे हैं, ताकि सभी लोग जुड़ सके। ठीक है, नेक्स्ट पे आइए। अब देखो एक क्वेश्चन और धड़ाधड़ वाला आ गया। अब इस क्वेश्चन में आप कैसे इसको सूचित करेंगे मेरे भाई? देखो कह रहा है कि पूर्व मध्यकालीन, ठीक है, पूर्व मध्यकालीन भारत में आए भारत के शासकों के राजवंशकों को उनकी राजधानियों के मेल में बैठाइए। जैसे ए प्रतिहार परिहार, चंदेल परमार या पवार कह लो, चालुक्य सोलंकी। अब आपको बताना है मेरे भाई किसकी राजधानी क्या थी यहां पे, ये ऑप्शन है। एक बार क्वेश्चंस को पढ़ के पोल दे दिया मैंने, हाँ एक बार क्वेश्चंस को पढ़ के आप इसका आंसर बताओ। हाँ भाई, एक कह रहा है बाहुबली सर जिंदाबाद। हाँ भाई अच्छी बात है, बाहुबली सर जिंदाबाद थे, जिंदाबाद है, जिंदाबाद रहेंगे, बस आप लोगों का सहयोग साथ चाहिए हमें। ठीक है, चलिए देखो अब इसका कैसे <clears throat> कैसे इसका आंसर लगाओगे। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें यहां पे मेरे भाई तो प्रतिहार, अगर मैं प्रतिहार की बात करता हूं, प्रतिहार देखो ध्यान से देखना मेरे भाई, कोई जल्दबाजी नहीं है, ऐसा तो नहीं है कि कोई तुम्हारे बहुत बड़े भट्टे चल रहे हो। प्रतिहार, तो प्रतिहार की जो राजधानी थी मेरे भाई वो क्या थी? तो प्रतिहार की जो राजधानी थी मेरे भाई वो थी कन्नौज। पूर्व मध्यकाल में बता रहा हूं, कन्नौज। तो कन्नौज आपका किसमें आ रहा है मेरे भाई? एक में आ रहा है। तो ए का ए देखो, ए का ए इसमें आ रहा है, ए का ए इसमें आ रहा है, तो इसका मतलब बी और ये डी, ये तो गलत हो गए, ये तो सीधे सीधे क्या हो गए मेरे भाई, गलत हो गए। अब हम लोग बात करें चंदेल, तो चंदेल की अगर मैं बात करता हूं मेरे भाई याद रखिएगा चंदेल, तो चंदेल की अगर मैं बात करूं तो चंदेल का क्या था मेरे भाई याद रखिएगा, चंदेल का, तो चंदेल की अगर मैं बात करता हूं तो चंदेल आपका था मेरे भाई याद रखिएगा परमार। चंदेल की जो राजधानी थी क्या थी? परमार। तो ये दूसरा ऑप्शन है, यानी सी का दूसरा। अब सी का दूसरा देखो किसमें आ रहा है, नहीं बी का दूसरा, बी का दूसरा देखो किसमें आ रहा है, ये ए था ना, ये बी था, बी का दूसरा किसमें आ रहा है भाई, बी का दूसरा इसमें आ रहा है, नहीं आ रहा, तो ये भी गलत हो गया। अब जब ये भी गलत हो गया तो एक ही बचा, कौन सा, सी बचा, तो C will be the correct option. कितने लोगों का सी आया है यहां पे?
चलिए, तो कितने लोगों का सी आया मेरे भाई? चलिए बहुत बढ़िया, तो सी करेक्ट ऑप्शन यहां पे हो जाएगा। और ये काफी इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि देखो एक क्वेश्चन से कई क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो रहे हैं। आप इस चीज को जानो, एक क्वेश्चन से कई क्वेश्चन सॉल्व हो गए, आपको पता चल गया कि किस राजवंश की क्या राजधानी थी। ऐसे अगर मैं बात करूं मेरे भाई सी का तीसरा, यानी अगर मैं बात करूं यहां पे परमार, तो परमार का क्या होगा मेरे भाई? हाँ अच्छा, बी का क्या था? दूसरा था खजुराहो, सॉरी बी का दूसरा था खजुराहो, यहां मैंने सॉरी सी का लिख दिया था यहां पे, तो बी का दूसरा था खजुराहो, आपको ये लिखना खजुराहो, ठीक है। Sorry Shaktimaan, sorry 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 sorry, इस तरीके से, ठीक है, याद रखिएगा। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ वो क्वेश्चन इस तरीके से अरेंज हो गया था ना, तो फिर वहां पे हो गया, कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई। चलिए आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वर्ष 1100 ईस्वी में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों में प्रधानता रखता है वह कौन सा? राजा रानी मंदिर, कंदारिया महादेव, त्रिभुवनेश्वर लिंगराज या भुक्तेश्वर मंदिर? आपका बताइए। अच्छा प्रश्न है ये भी, बताओ क्या आंसर होगा। हाँ मेरे भाई ए नहीं होगा, C will be the correct option होगा, ठीक है, याद रखिए। बताइए, कैमरामैन फोकस करो, कैमरामैन फोकस कर लेगा भाई, तुम पढ़ाई पे फोकस करो, है ना। चलिए तो एक बार सेशन को मेरे भाई आप लोग निमंत्रण भेज दीजिए सभी के पास, है ना। तो क्या आंसर होगा मेरे भाई यहाँ पे, याद रखिएगा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा मेरे भाई त्रिभुवनेश्वर लिंगराज, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिमाग पे बसा के रखिएगा। क्या आंसर होगा? त्रिभुवनेश्वर लिंगराज, कि ग्यारह सौ ग्यारह सौ ईस्वी में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है वह कौन सा है? त्रिभुवनेश्वर लिंगराज मंदिर है। तो इसका आंसर क्या होगा मेरे भाई? C will be the correct option हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे मेरे भाई अगला क्वेश्चन। देखो अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है यहां पे मेरे भाई, कह रहा है यहां पे कि दिलवाड़ा, दिलवाड़ा मंदिर कहां स्थित है? श्रवणबेलगोला, पारसनाथ पर्वत, इंदौर और आबू पर्वत। इंदौर और आबू पर्वत, बताइए आंसर बताइए। बहुत बढ़िया, टाइपिंग मिस्टेक मत करो, मुझे पता है तुम लोगों को इसका आंसर पता है, जानते हो तुम लोग, खाली कुछ नहीं सुनने के लिए गलत आंसर देते तो गुरुजी कुछ बोलेंगे तो मजा आएगा सुनने में। एक कह रहा है सर इंदौर, पहुंचा दूं इंदौर अभी तुम्हें पहुंचा के, है हाँ जानते सब हो, बस जानबूझ के गलत आंसर देते हो, तो जानबूझ के गलत आंसर नहीं देना है, ठीक है। तो दिलवाड़ा का मेरे भाई, दिलवाड़ा में जो जैन मंदिर है आपका कहां पर स्थित है मेरे भाई? माउंट आबू में स्थित है, जो कि आपका कहां पर है मेरे भाई? राजस्थान में है, ठीक है, याद रखिएगा।
ठीक है, तो राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? डी। बहुत प्यार से पढ़ो मेरे भाई, कोई जल्दबाजी नहीं है, बहुत प्यार से पढ़ो, ठीक है, आराम आराम से पढ़ेंगे बढ़िया तरीके से। हाँ भाई, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। ये तो क्वेश्चन कई बार मैंने बताया भी है ना कि खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने किया था? होलकर, सिंधिया, बुंदेला राजपूत या फिर चंदेल राजपूत। खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने किया था? कौन था ये मंदिरों का निर्माण करने वाला? देखिए 344 लोग अभी इस क्लास को देख रहे हैं, है ना। मेरी शुभकामनाएं इन सभी के साथ रहेंगी। राधा रानी से मैं प्रार्थना करूंगा कि इन सभी का उज्जवल भविष्य हो और बढ़िया तरीके से इनके सपने पूरे हों, है ना। लेकिन आप लोगों को भी क्या करना है, आप लोगों को भी मेहनत करनी है। आप ये मान के चलिए ना कि आपकी जिंदगी की शुरुआत आज से हो रही है। आपने अभी तक क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा वो अलग चीज है, लेकिन शुरुआत आप लोग आज से ही कर रहे हैं, तो जिंदगी बढ़िया चलने लगेगी। चलिए, एक कह रहा सर एडमिट कार्ड फिर से आएगा क्या? नीतीश कुमार आएंगे, नीतीश कुमार तुम्हारे घर पे आएंगे एडमिट कार्ड देने के लिए, है ना, और तुमको शायद लेके भी जाएंगे। चंदेल राजपूत, है ना, खुद आएंगे वो, और तुम एक गाड़ी भेजेंगे उस। अरे वाह, तालियां, एक बार तालियां हो जाए भाई, एक बार जोरदार क्या हो जाए, तालियां हो जाए। हंड्रेड परसेंट आंसर आज सही आया भैया। हे राधा रानी, ऐसे ही कृपा बरसाते रहो इन मेरे प्यारे प्यारे भाई बहनों पे, और ऐसे ही ये जिंदगी भर खुश रहे। बहुत बढ़िया, हंड्रेड परसेंट आ गया, देख लो आज, है ना। ऐसे ही, ऐसे देखो कितनी खुशी की बात है भाई, हंड्रेड परसेंट तुम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर दिया है, ये बहुत खुशी की बात है। आप लोग भी प्रसन्न हो जाइए, खुश हो जाइए, है ना। बहुत बढ़िया, बहुत अति उत्तम, लाजवाब, मन प्रसन्न हो गया यार, बहुत बढ़िया, लाजवाब। ये आंकड़ा देख के इसका स्क्रीनशॉट ले लो यार, और ये मुझे सेंड कर देना, मैं इसको लगाऊंगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार और मुझे सेंड कर देना, मैं इसको एक बार आज अपने स्टेटस पे जरूर लगाऊंगा कि ये है बिहार के लड़कों का दम है, हारे नहीं, आज हंड्रेड परसेंट लेकर आए। बहुत बढ़िया। चलिए आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। ऐसे ही करो यार, कितना मजा आएगा, ऐसे ही ऐसे ही करो तो कितना मजा आएगा, है ना, कितना अच्छा लगेगा अगर आप ऐसे ही आंसर दोगे। विजय स्तंभ कहां स्थित है? दिल्ली, झांसी, चित्तौड़गढ़ और सीकरी। जो आपका विजय स्तंभ है मेरे भाई, वो कहां पर स्थित है, बताइए। बहुत बढ़िया, विजय स्तंभ आपका कहां पर स्थित है? हाँ, बहुत बढ़िया, लाजवाब, अति उत्तम, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। विजय स्तंभ कल मैंने आपको बताया भी था कि विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था, राणा कुंभा ने। कल मैंने इस प्रश्न को बताया भी था, है ना। चलिए, तो क्या आंसर होगा मेरे भाई यहाँ पे? तो करेक्ट ऑप्शन आप लोग याद रखिएगा मेरे भाई कि जो आपका विजय स्तंभ है ये आपका कहां स्थित है मेरे भाई? चित्तौड़गढ़ में स्थित है। और ये कहां पड़ता है मेरे भाई चित्तौड़गढ़? तो याद रखिएगा ये आपका राजस्थान पर है मेरे भाई। हाँ, पधारो मारे देश, है ना, राजस्थान। राजस्थान की एक लड़की भी है, क्या नाम है उसका? छवि सिंह पंजाबी कुड़ी। ये छवि ये राजस्थान की है, लिखती लिखती ये पंजाबी कुड़ी है ना, राजस्थानी कुड़ी लिखे हाँ छवि, क्यों?
चलिए ये देखो आ गई छवि, है ना। तो क्या आंसर होगा इसका मेरे भाई? याद रखिएगा C will be the correct option, लेकिन पोल कभी कभी ना पुलवा जाता है ये, इसका भी कभी। हाँ, विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था जरा बता दो मुझे, है ना। एकदम रटा होगा तुम लोगों को कि विजय स्तंभ का निर्माण कराने वाला व्यक्ति कौन था। पिछली बार तुम लोगों ने हंड्रेड परसेंट दे दिया, इस बार देखो कांस्टेबल छोड़ दिए सर, कहां छोड़ दिए भाई? स्टार्टिंग में मैंने क्या कहा था, स्टार्टिंग मैंने कहा था ना, मैंने स्टार्टिंग में क्या कहा था, है कि कांस्टेबल एसआई दोनों के लिए राणा कुंभा होगा, ठीक है। चलिए तो मेरी बात पूरी सुना करो ना, मैं स्टार्टिंग से कह रहा हूं कि कांस्टेबल एसआई देखो संतानवे परसेंट ये होती है प्रोसेस, प्रोग्रेस, सॉरी ये होती है प्रोग्रेस। सौ परसेंट थे, अब सत्तानवे परसेंट है। देखो कितनी अच्छी बात है ये, बहुत बढ़िया। इसी तरीके से यार आंसर दो यार, दिल एकदम बिल्कुल गदगद हो गया। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल व वायसराय कौन था? अब देखो यहां पे इसने दो खेल खेल दिए। क्या खेल खेल दिए? कह रहा है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल व वायसराय कौन था। अब इसने दो खेल खेल दिए, एक तो Lord Hastings, Lord Canning, Lord Minto, Lord Curzon. अब इस प्रश्न का आंसर ऐसा हो सकता था भाई, इस प्रश्न का ये होता था कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल, ये होता कि भारत का अंतिम, यहां पे प्रश्न ऐसे हो सकता था कि भारत का अंतिम, इसको एक बार सही कर लेना प्रश्न को, भारत का अंतिम, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल व प्रथम वायसराय, प्रथम वायसराय है ना, व प्रथम, ये प्रश्न होता तो अब आंसर बता दोगे आप। अब आंसर अब यहां पे आसानी से आप लोग बता दोगे, है ना। हाँ भाई, अब आंसर आप लोग आसानी से यहां पे बता दोगे। तब मामला गड़बड़ा गया था, मुझे पता है, तब मामला गड़बड़ा गया था सर। अब मामला नहीं गड़बड़ाएगा क्योंकि अब आप लोग समझ गए हैं। चलिए बताइए क्या आंसर होगा मेरे भाई, अब बता देंगे आप लोग आंसर इसका। हाँ बहुत बढ़िया, क्या आंसर होगा मेरे भाई? तो आप लोग कहेंगे सर लॉर्ड कैनिंग होगा यहाँ पे, ठीक है। अब आंसर सही हो जाएगा। तब क्वेश्चंस पढ़ के ही लग रहा था भाई गड़बड़ मामला है, है ना। बयासी परसेंट, क्योंकि जल्दबाजी में आंसर आप लोग हेस्टिंग्स लगा दिए, इसीलिए क्वेश्चंस को पहले पढ़ लो और पढ़ने के बाद आप लोग आंसर दो, ठीक है। हाँ पहले क्वेश्चंस को पढ़ो, उसके बाद फिर आप लोग आंसर दो, ठीक है मेरे भाई। हाँ चलिए नेक्स्ट पे आइए मेरे भाई, अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बात करें मेरे भाई, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की थी? मैंगलोर की संधि, श्रीरंगपट्टनम की संधि, मैसूर की संधि या फिर विदनूर की संधि? बताइए। अच्छा प्रश्न है, दो बार पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। यह प्रश्न ऐसा है कि इसको दो बार पढ़ लोगे आंसर फटाफट आपकी टिप में रखा होगा, आंसर बता लोगे आप लोग। दो बार पढ़ोगे आंसर बता लोगे। हम्म बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, चलिए बहुत बढ़िया। युवा संघर्ष मोर्चा अध्यक्ष, भाई अपनी पार्टी में मुझे भी शामिल कर ले यार। युवा संघर्ष मोर्चा अध्यक्ष, मुझे भी कार्यकर्ता बना ले अपनी पार्टी का। हाँ भाई, क्या आंसर होगा मेरे भाई? याद रखिएगा श्रीरंगपट्टनम की संधि। बिल्कुल सही, आप लोगों ने बिल्कुल सही गेस किया है कि तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी त्रुटि की थी? तो आप कहेंगे श्रीरंगपट्टनम की त्रुटि की थी। तो आंसर क्या होगा यहां मेरे भाई? B will be the correct option होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, लाजवाब, अति उत्तम, बहुत बढ़िया। जिनका गलत हो रहा है ना, देखो जिनका भी आंसर्स गलत हो रहा है ना मेरे भाई, वो एक चीज मेरी बात दिमाग से बिल्कुल दिमाग में बसा लेना, क्या कि गुरुजी आज तो प्रश्न गलत हो गया, जिंदगी में दोबारा अगर इस प्रश्न से मुलाकात हो गई ना तो प्रश्न गलत नहीं होने दूंगा। जब तक ये बात अपने दिमाग पर तुमने बसा ली ना, गुरुजी आज तो मैंने गलत कर दिया क्योंकि मुझे नहीं पता था, अब आपने बता दिया इस प्रश्न का ये आंसर है, अब जिंदगी में गलत नहीं होगा, आप उसकी टेंशन मत लो। बात समझ गए कि नहीं? हाँ, ऐसे ही इसी तरीके से, ठीक है। हाँ, ये कॉन्सेप्ट बना लो, बिल्कुल अपने जीवन में उतार लो इस बात को, फिर देखिए कितना मजा आएगा। हाँ भाई, तो क्या आंसर होगा? देखिए कह रहा है कि राज, राज्य क्षय या हड़प नीति। अब ये हड़प नीति आ गई, बाकी आप क्या ही पढ़ेंगे, जब्ती सिद्धांत कह लो, हेस्टिंग्स, कैनिंग, विलियम बैटिंग और डलहौजी। तो आपके सामने चार ऑप्शन है मेरे भाई, तो आप सभी को अच्छी तरीके से पता होगा कि इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा मेरे भाई Lord Dalhousie. D will be the correct option. छिहत्तर परसेंट लोगों ने, मतलब तुमको हड़प नीति के बारे में नहीं पता था क्या? हड़प नीति के बारे में तो पता होना चाहिए मेरे भाई, हड़प नीति के बारे में तो पता ही होना चाहिए। एक कह रहा सर ऑप्शन भी एक्सप्लेन कर दीजिए। मेरे भाई फिर पांच क्वेश्चन एक दिन में हो पाएंगे, याद रखिएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि ऑप्शन को एक्सप्लेन करें तो पांच, पांच ही क्वेश्चन एक दिन में करा पाऊंगा फिर मैं। आप चाहो तो इसी क्वेश्चंस पे पूरा एक घंटा में निकाल सकता हूं, लेकिन ये नहीं, आप यहां पे जो मैं बात कह रहा हूं उस बात को सुनते नहीं हो, अपना एकदम तामझाम लगा देते हो कि आप सनुआ रिपीट कर दीजिए, कि फलाना कर दीजिए, ढिकाना कर दीजिए। जो चीज यहां करा रहा हूं इस पे दिमाग लगाओ, फिर मजा आएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन, किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? बताइए मेरे भाई, कौन सा सिख गुरु था जिसने फारसी में जफरनामा लिखा था? गुरु हरि, गुरु हरि राय, गुरु हरकिशन, गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर। किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? गुरु हरि राय, गुरु हरकिशन, गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर। आंसर बताओ मेरे भाई, इस प्रश्न का क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, आंसर बताए मेरे भाई, इस प्रश्न का क्या हो जाएगा?
आपको पता है सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? आप लोग जानते हैं मेरे भाई कि सिख धर्म, सिख धर्म की, सिख धर्म की, सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? तो आप कहेंगे सर गुरु नानक ने, गुरु नानक ने। ये मैं आपको साढ़े ग्यारह, ग्यारह बजे वाली क्लास में कराऊंगा पूरा का पूरा। और सिखों के जो अंतिम गुरु थे, जिनका क्या नाम था मेरे भाई, सिखों के जो अंतिम गुरु थे याद रखिएगा गुरु गोविंद सिंह, उन्होंने ही जफरनामा लिखा था। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई यहाँ पे? C will be the right option, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह, ठीक है, तो सी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। और बहुत बढ़िया, अठहत्तर परसेंट लड़के ने बहुत बढ़िया आंसर दिया है। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन मेरे भाई, अगला क्वेश्चन कह रहा है आप लोगों से कि भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर कौन था? कौन सी व्यवस्था मेरे भाई? डाक व्यवस्था, डाकिया डाक लाया, Dalhousie, Lord Wellesley, Lord Auckland और लॉर्ड बेंटिंक, है ना। अब तो आप लोग प्रेम पत्र कागज में लिख के तो भेजते नहीं होगे, लेकिन <clears throat> हमारे टाइम पे <clears throat> प्रेम पत्रों को कागज में लिख के भेजा जाता था। ग्रीटिंग कार्ड्स जानते हो? ग्रीटिंग कार्ड्स कितने लोग जानते हैं ग्रीटिंग कार्ड्स के बारे में? हाँ, तो ग्रीटिंग कार्ड्स दिए जाते थे, कार्ड्स में बढ़िया रचा रचा के लिखता था, है, डब्बे के ऊपर डब्बा, डब्बे के ऊपर डब्बा, डब्बे के ऊपर डब्बा, है, डब्बे के ऊपर केक और मेरा दोस्त, हाँ, इस तरीके से लिख के भेजा था ना। <laughs> चलिए, तो इसका आंसर क्या होगा मेरे भाई? <laughs> तो राइट ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे मेरे भाई, याद रखिएगा, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा मेरे भाई लॉर्ड डलहौजी। डाक व्यवस्था वाला कौन था? लॉर्ड डलहौजी। तो राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? A, A will be the correct option, ठीक है। चलिए, अरे बाप रे बाप, दस परसेंट लोग सी को आंसर लगाए, लॉर्ड ऑकलैंड को लगाए हैं। क्या भैया तुम लोग का दिमाग ठीक है कि नहीं? जो सी आंसर लगाया है आप लोगों का दिमाग ठीक है नहीं? अगर नहीं दिमाग है तो आप लोग एक चूरन का इस्तेमाल कर लीजिए, लवण भास्कर चूरन आता है मेरे भाई, उसका इस्तेमाल करिए, बुद्धि तेज हो जाएगी, है ना। नहीं तो दिव्य मेधावटी एक गोली आती है पतंजलि की, दिव्य मेधावटी, रात में सोते समय एक गोली खा लीजिए, बढ़िया मेमोरी हो जाएगी। लेकिन ऐसा मत करिए मेरे भाई, है, सीधे सीधे गलत कर लेते हो मेरे भाई। <laughs> चलिए नेक्स्ट पे आइए। कह रहा है, किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? गुरु अंगद देव, गुरु अमरदास, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव। कौन सा सिख गुरु था जिसने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? बताइए क्या आंसर होगा? आंसर बताओ मेरे भाई, यहां पे क्या हो जाएगा?
हाँ, गुरुमुखी लिपि का भी उन्होंने आविष्कार किया था, कौन है? नहीं नहीं गुरु, वो मैं अलग से बताऊंगा, अभी नहीं। एंग्री अनु, एंग्री अनु का ए आंसर आ रहा है गुरु अंगद देव। एंग्री, थोड़ा दिमाग लगाओ, है ना। देखो क्वेश्चंस क्या है, पहले क्वेश्चंस को पढ़ लो। मैं फिर से कह रहा हूं, जल्दबाजी की क्या दिक्कत है भाई। सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी, प्रश्न ये कह रहा है, चार ऑप्शन है, गुरु अंगद देव, गुरु अमरदास, गुरु रामदास और गुरु अर्जुन देव। तो याद रखिएगा मेरे भाई, राइट ऑप्शन क्या होगा यहां पे मेरे भाई? करेक्ट ऑप्शन होगा गुरु अर्जुन देव। क्या होगा मेरे भाई? गुरु अर्जुन देव। तो D will be the correct option यहां पे, ठीक है, D will be the correct option. क्योंकि अगर मैं बात करूं गुरु अर्जुन देव को ही तो मेरे भाई फांसी दी थी किसने? जहांगीर ने। बात समझ में आ रही कि नहीं, है ना मेरे भाई? हाँ, तो इसको आप लोग याद रखिएगा। तो राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? तो आप सभी को पता है गुरु अंगद देव, डी आंसर हो जाएगा। आंसर लगा के चुपचाप सीधे आगे बढ़ जाओ। खालसा पंथ की स्थापना मेरे भाई, मुझे लग रहा है कि ये बता दोगे आप लोग किस संप्रदाय ने खालसा पंथ का प्रवर्तन किसने किया था? हर राय, हरकिशन, गोविंद सिंह या फिर गुरु तेग बहादुर। ये तो आप बता ही दोगे, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ भाई बताइए क्या आंसर होगा यहां पे? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। चलिए, अवंतिका कुमारी, अवंतिका कुमारी का सी आंसर है। धर्मवीर एंग्री अनु सी, सत्येंद्र सक्सेना का सी आ रहा है, श्वेता कुमारी का सी, संतोष शुक्ला का सी आ रहा है, नितेश दास का सी आंसर है, मन्नू चौधरी का डी है, मुन्नी चौधरी का डी आंसर आ गया भाई। मामला गड़बड़ है, यहां मामला गड़बड़ है भाई, यहां पे आप लोगों ने मामला गड़बड़ कर दिया है, क्योंकि राइट ऑप्शन होगा गुरु गोविंद सिंह। तो यहां पे करेक्ट ऑप्शन क्या जाएगा मेरे भाई? सी राइट ऑप्शन हो जाएगा। अठहत्तर परसेंट लोगों ने सी आंसर दिया है, अठहत्तर परसेंट लोगों ने, जो कि क्या है, ठीक है कोई बात नहीं, मेहनत करते रहोगे तो एक ना एक दिन सारे आंसर सही हो ही जाएंगे, है ना। लेकिन जो गलत हो रहा है उसको संभलते रहो। भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णयों को अस्वीकार करने का अधिकार दिया गया था? रेगुलेटिंग एक्ट था, चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट था, छियासी का अमेंडमेंट एक्ट था और फिर अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट था। बताइए क्या होगा इस प्रश्न का आंसर? ये जो कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुमको बनाया गया है मेरे लिए। है भाई, आता है ख्याल?
क्या आंसर होगा? तो याद रखिएगा मेरे भाई, देखो कह रहा है कि भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णयों को अस्वीकार करने का अधिकार मिला? तो याद रखिएगा मेरे भाई 1786 का जो अमेंडमेंट एक्ट आया था मेरे भाई, कौन सा? 1786 का, इस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा ही इनको यह अधिकार मिला था। तो राइट ऑप्शन यहां मेरे भाई क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन यहां पे होगा मेरे भाई C will be the right option. ठीक है, सी, सी यहां पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। 56% लोगों का आंसर सही है। देखो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री नियुक्त किया गया था 85 में, 75 में, 66 में, 58 में। यह भी प्रश्न मैं कई बार करा चुका हूं, है ना। एक और सॉन्ग है भाई, बड़ा अच्छा लगता है, कभी कभी सुनो उसको, है। प्यार झूठा ही था दिखाया ही क्यों, ऐसे जाना ही था फिर आया ही क्यों। कल, कवि की कल्पना है भाई, है कि प्यार झूठा ही था तो फिर जताया ही क्यों, और ऐसे जाना ही था फिर आया ही क्यों, है? ओ बेदर्दिया यार बेदर्दिया, है? हाँ, इन सब गानों में मजे आते हैं, अच्छा लगता है। चलिए क्या आंसर होगा? 1858। कुछ लोग सोचते होंगे सर इतने सैड भरे सॉन्ग क्यों गाते हैं, हाँ, क्योंकि इन्हीं गानों में भाई स्वाद है, बाकी रैप आपको समझ में नहीं आता, क्या वो रैप बोल के निकल लेता, समझे में नहीं आता। डी आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई, और क्वेश्चन आपके सामने ये आ गया है। हालांकि देखो कह रहा सामग्री विक्टोरिया ने 1858 की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीजें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया? रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी जाएगी, देसी रजवाड़ों की यथास्थिति बनाए रखी जाएगी, भारत व यूरोपियन सभी प्रजा को समान व्यवहार मिलेगा, भारतीयों के सामाजिक व धार्मिक विश्वासों में कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा, कोई भी हस्तक्षेप क्या होगा मेरे भाई? नहीं होगा। हाँ मुझे पता है इसका आंसर तुम लोग गड़बड़ सड़बड़ दोगे। देखो जो 1858 में घोषणा पत्र दी गई थी ना कि आश्वासन दिया जाएगा कि आश्वासन में कौन सी ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था, वो मेरे भाई किया था कि देसी रजवाड़ों की यथास्थिति बनाई रखी जाएगी। देसी रजवाड़ों की यथास्थिति क्या रखी जाएगी मेरे भाई? बनाई रखी जाएगी। तो यहां पे बी, मोस्टली लोगों ने डी आंसर दिया है, नहीं बी आंसर होगा। मार्ले मिंटो सुधार, हाँ भाई मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? पृथक निर्वाचन प्रणाली था, भारतीयों की भागीदारी बढ़ाना था, युद्ध में सहयोग हेतु तैयार करना था, या पूर्ण स्वतंत्रता देना था। मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था मेरे भाई? क्या उद्देश्य था इसका?
क्या उद्देश्य था? तो आप लोग जानते हैं जो मार्ले मिंटो था मेरे भाई, ये 1919 में आया था, सॉरी 1909 में था। और इसका जो मेन उद्देश्य था, मेन कंसेप्ट था, वो क्या था मेरे भाई? इसका जो मेन कंसेप्ट था, मेन उद्देश्य था, वो था मेरे भाई याद रखिएगा कि पृथक पृथक निर्वाचन प्रणाली। क्या था मेरे भाई? पृथक निर्वाचन प्रणाली, यानी A will be the correct option. ठीक है, ए यहां पे राइट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। अच्छा, कल जो मैंने पीडीएफ दी थी उसमें लास्ट में मैंने चार पांच क्वेश्चन छोड़े थे, आप लोग उनका आंसर जरूर दिया करिए, है ना। हाँ, उनका आंसर जरूर दिया करिए, आप लोग कमेंट्स में सेक्शन में दीजिए, चाहे आप लोग अपने उससे भेज दीजिए तो मैं भेज दिया करूंगा। ठीक है, चलिए, तो क्या आंसर होगा मेरे भाई? ए। चलिए नेक्स्ट पे आइए। अगला क्वेश्चन मेरे भाई देखो, अभी अभी मैंने बताया है और अभी अभी प्रश्न कौन सा आ गया, वही वाला प्रश्न आ गया। ठीक है, क्या क्वेश्चन आ गया मेरे भाई कि मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष पारित किया गया था? 1905, 1909, 1911, 1920। मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया था? शुक्रिया सेन, हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। हाँ? हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। हम्म? आप तो रुला दिए सर। अरे मैं क्यों रुला दिया तुमको यार, हैं? ऐसा क्या कर दिया मैंने? ऐसे क्यों तुम रोने लगे भाई? ऐसा नहीं होगा भैया। क्या होगा मेरे भाई? 1909। अभी अभी बताया मैंने यार, लखी कह रहा कि आप रुला दिए। हम क्यों रुला दिए भैया? हम प्याज काट रहे हैं क्या जो तुम रो दिए? कहो भाई, हाँ, एक्स का याद आ गया होगा। ये एक्स वाई जेड भूल जाओ भाई, है ये एक्स वाई जेड भूल जाओ। एक ऐसी मैं आपको बताता हूं भाई, अभी मेरे पास आया था, व्हाट्सएप में आया था, मतलब ऐसी कोई वो था, उसमें लिखा हुआ था एक्स, उसमें लिखा था ये फ्रूट मेरे काट देना, ये जो फ्रूट है वो मेरे काट देना। तो उसकी एक्स ने रिप्लाई दिया कि मैं ऐसे कैसे फ्रूट्स को काट सकती हूँ, तो आप समझ जाओ। चलिए, कह रहा सैड सॉन्ग सुन के, तो यहां पे मैं क्या सुनाऊं तुझे बता, हाँ? 97%, मतलब 1% कोई ना कोई गलत कर दिया यहाँ पे, 1% कोई ना कोई मक्कारी कर दिया लड़का। भाई मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? क्रिप्स मिशन, मार्ले मिंटो सुधार, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड, भारत सरकार अधिनियम 1935। बताओ, बताइए मेरे भाई क्या आंसर होगा?
खोया रहा मैं जिन गलियों में, मंजिल मिली ना, प्यार न पाया, खुद को छुपा के राहों से गुजरे। सुना है कितने लोगों ने गाना सुना है? ये उस समय के बेस्ट सॉन्ग होते थे, हैं? चलिए क्या आंसर होगा मेरे भाई? तो याद रखिएगा कि मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था? तो मेरे भाई याद रखिएगा मार्ले मिंटो सुधार, अभी अभी मैंने आपको बताया है, तो बी यहां पे राइट ऑप्शन होगा। देखो तीन क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं और तीनों ही क्वेश्चंस में डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज का प्रयोग किया गया है, है ना। तीनों ही क्वेश्चंस में डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज का क्या किया गया है, प्रयोग किया गया है, और तीनों का आंसर सेम है मेरे भाई, है ना। याद रखिएगा यहां पे राइट ऑप्शन क्या होगा, B, B will be the correct option. ठीक है, चलिए 79% लोगों ने अभी दिमाग नहीं लगा रहे हो, बस यही कमी है तुम लोगों में। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भूगोल, भूगोल भूतल का अध्ययन है, किसने कहा था? टॉलेमी ने, कांट ने, वरेनियस ने या फिर हम्बोल्ट ने? Geography is the study of earth was called, किसने कहा था ये शब्द? कौन था भैया जो ये शब्द कह के चला गया और तुम्हारी जिंदगी नरक करके चला गया? कौन था भैया ये? पता लगाओ जरा इसका। हाँ, भूगोल भूतल का अध्ययन है, ये बात किसने कही थी? Geography is the study of earth was called, कहने वाला व्यक्ति कौन था? तो कहने वाले व्यक्ति का नाम क्या था मेरे भाई? तो याद रखिएगा कहने वाले व्यक्ति का नाम था मेरे भाई, याद रखिएगा कांट। कांट, कांट व्यक्ति था, इसी ने कहा था कि भूगोल भूतल का अध्ययन है, geography is the study of earth, ये कांट द्वारा ही मेरे भाई कहा गया था। तो यहां पे राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? बी राइट ऑप्शन यहां पे आपके सामने हो जाएगा, B will be the correct option. ठीक है, चलिए आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन मेरे भाई, देखिए क्वेश्चन ठीक है, ऐसा नहीं है, है ना, भौगोलिक विचारधाराओं में, चलिए उसको हम लोग स्किप कर देते हैं क्वेश्चंस को। ठीक है, इसमें आ जाओ। वर्तमान भूत की कुंजी है, किसने कहा था? वर्तमान भूत की कुंजी है, यह बात किसने कही थी? डटन ने, जेम्स हटन ने, डेविस ने, वाल्टर पेंक ने। वाल्टर पेंक ने, वाल्टर पेंक ने। वर्तमान भूत की क्या है, कुंजी है, किसने कहा था?
तो याद रखिएगा मेरे भाई, ये शब्द कहने वाला व्यक्ति कौन था? तो जेम्स हटन था, जेम्स हटन। अच्छा, उसका आंसर जानना हो तो कोई बड़ी बात नहीं है, ग्रिफिथ टेलर था, ठीक है, ग्रिफिथ टेलर ये कहा था। तो एक ही साथ दोनों के ऑप्शन लगा देते हैं हम लोग, बी, उसका भी बी था, इसका भी बी है, है ना, कि वर्तमान भूत की कुंजी किसने कहा था? तो याद रखिएगा जेम्स हटन ने ये शब्द कहे थे। किसने कहे थे? जेम्स हटन ने ये क्वेश्चन यहाँ पे कहे थे, ठीक है। जब बिहार पुलिस का पेपर होगा कि नहीं? होगा भाई, होगा होगा। भूख लग रही है, अच्छा तो किसी को खा जाओ भाई। नवरात्र कब से स्टार्ट हो रही है मेरे भाई? चौदह तारीख से ना, चौदह अक्टूबर से नवरात्र स्टार्ट हो रही है। चलिए नेक्स्ट पे आइए। स्थल रूप, हाँ भाई ये क्वेश्चन ठीक है, ये अभी एसएससी में पूछा भी गया प्रश्न है। ये कह रहा है कि स्थल रूप संरचना प्रक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है, कथन किसका है? वॉल्टर पेंक का है, डब्ल्यू एम डेविस का है, एल सी किंग का है, या फिर पेल्टियर का है, या फिर पेल्टियर का है। ये कथन किसका है भाई, कौन है इस कथन को देने वाला? तो इस कथन को देने वाला जो व्यक्ति है मेरे भाई, स्थल रूप संरचना ना, structure process and state, whose statement is this, land form is the result of structure process and state. देखो ये जो कथन, ये जो बोला था मेरे भाई कथन था, ये था डब्ल्यू एम डेविस का, ये डेविस का कथन था मेरे भाई। किसका था? डेविस का। तो राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? बी। डेविस का कथन था, डेविस महोदय कह के चले गए और प्रश्न हमें छोड़ गए कंफ्यूजन की स्थिति में, है, ये कह कहा के निकल लेते हैं डेविस महोदय जी। सर जी जो जनवरी में न्यू वैकेंसी कांस्टेबल की आएगी उसका क्या होगा? पहले जनवरी तो आने दे मेरे भाई, है, उसके बाद देखेंगे। पहले जनवरी आने दे, उसके बाद देखा जाएगा। <laughs> जनवरी के अभी टेंशन ले रहा, जनवरी के बाद देख फरवरी भी आएगी, है, जादू टोना वाला मौसम भी आएगा। अरे वाह भाई साहब, इक्यानवे परसेंट लोगों ने सही भी आंसर बताया है इसका, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। हाँ भाई बताइए, ये भी क्वेश्चन बढ़िया है मेरे भाई, इसका आंसर बताओ। ये कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन है, इसका भी बताओ। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि इतिहास कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता है तो भूगोल कहां का वैज्ञानिक एवं तार्किक अध्ययन है? ये कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? बहुत बढ़िया। कह रहा है यदि इतिहास कब का, है ना, इतिहास जैसे आप तो पूछता है वैन ये कब हुआ, क्या हुआ, क्या चीजें हैं, है ना, अगर ये पूछ रहा है, और वही कह रहा है यदि भूगोल कहां का वैज्ञानिक अध्ययन है एवं तार्किक अध्ययन है, तो कह रहा है ये कथन किसका है? कार्ल सार्वर का है, एन जे स्पाई कैमन का है, या फिर मेरे भाई मैकिंडर का है, या फिर टी एच हिल्सी का है। ये कथन किसका है मेरे भाई?
ये कथन किसका है? तो याद रखिएगा मेरे भाई, ये जो कथन है किसका है? ये जो कथन है ये है कार्ल सावर का। यही महोदय दिए थे इसको, कार्ल सावर को, ठीक है, यही महोदय इस कथन को दिए थे कार्ल सावर को, ठीक है मेरे भाई, याद रखिएगा। तो राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? A will be the correct option, ठीक है, ए यहां पे राइट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। मुझे पता था गलत करोगे, मैं जानता था इसके बारे में। नेक्स्ट पे आइए। हाँ भाई, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भू आकृति विज्ञान के जन्मदाता किसे माना जाता है? सीधे सीधे क्वेश्चन है कि भू आकृति विज्ञान का जन्मदाता किसे मानते हैं? डेविस को, पेशेल को, पेंक को या फिर हट्टन को? भू आकृति विज्ञान का जनक किसे मानते हैं? भू आकृति विज्ञान का जनक किसे मानते हैं? भू आकृति विज्ञान का जनक किसे मानते हैं? तो मेरे भाई याद रखिएगा कि जियोमोफॉर्मोलॉजी का अध्ययन, हाँ भाई, तो ये पेशेल को, ठीक है, ये प्रोफेशनल लिखा है यहाँ पे, पेशेल को यहाँ पे मानते हैं, ठीक है, बी यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा। क्या होगा मेरे भाई यहाँ पे? बी करेक्ट ऑप्शन आपके सामने यहां पर हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई, क्या होगा? B will be the right option आपके सामने हो जाएगा, ठीक है। चलिए, डी होगा नहीं, बी होगा, बी, बी हो जाएगा यहां पे आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आइए मेरे भाई। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है यहां पे, याद रखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कि रुको और जाओ नियतिवाद के विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? ग्रिफिथ टेलर। ये इन्हीं का कहना था मेरे भाई कि रुको और जाओ नियतिवाद का जो विचारधारा के प्रतिपादक थे वो कौन थे मेरे भाई? वो ग्रिफिथ टेलर थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पाइए। भूगोल को मानव परिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन था? Vidal de la Blache, Jean Bruce Hettner और एच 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 बेरोज। बताओ कौन था मेरे भाई, कौन था, कौन था, कौन था, कौन था? तो याद रखिएगा मेरे भाई एच एच बेरोज था। गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता निम्न में से कौन है? गणितीय भूगोल का, गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता निम्नलिखित में से कौन है? Mathematicals geography, Thales, Ptolemy, Strabo और थियोफ्रेटस। तो याद रखिएगा थेल्स यहाँ पे, ठीक है। ये गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता निम्न में से कौन से? तो याद रखिएगा थेल्स यहाँ पे प्रारंभ करता है, ठीक है। चलिए तो मेरे भाई आज के लिए इतना रहने देते हैं और ये रहे आपके लिए मेरे भाई कुछ अलग से क्वेश्चन, ठीक है। चलिए तो ये क्वेश्चन है मेरे भाई, यहां पे आप लोग इन क्वेश्चंस को कर लीजिएगा कि, ठीक है, इन क्वेश्चंस को आप लोग यहाँ पे कर लीजिएगा। मैं क्वेश्चंस दे जा रहा हूं आप लोगों को यहाँ पे, ठीक है। हाँ, पीडीएफ में क्वेश्चंस मिलेंगे तो उसको कर लीजिएगा, किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप लोग मुझसे पूछ लीजिएगा, है ना। बाकी सुबह आठ बजे हम लोग मिलेंगे करंट अफेयर की क्लास में, ठीक है। हाँ, बाकी हम लोग सुबह आठ बजे करंट अफेयर की क्लास में मिलेंगे और देखते हैं मेरे भाई कि आज कौन इस पे टॉप पर रहा है।
लीडर बोर्ड में इसमें ऋषभ कुशवाहा ने बाजी मारी है भाई। ऋषभ कुशवाहा पहले स्थान पर है और रजी रजनीश कुमार दूसरे पर है, छवि सिंह पंजाबी कुड़ी तीसरे पर है, राहुल जाटव चौथे पर है, शिवानी कुमारी मंडल पांचवें पर है, नेहा नेगेटिव छठे पर है, विवेक चेला सातवें पर है, आठवें पर है ये, काजल नौवें पर है, शिल्पी आर्या सुधीर ब्रेव विवेक अमित भगत सहरसा तेरहवें पर है, वीरेंद्र चौदहवें पर है, नैना सिंह पंद्रहवें नंबर पर है, मस्त झाकर और मिनी कुमारी बाई वंदना राजू मुस्कान शर्मा विलेज वाला इंग्लिश करण कीर्ति ओझा वीरेंद्र रागनी कुमारी मुस्कान आयशा पासवान नेहा भारतीय आर्मी बॉय, ये सारे लोग मेरे भाई यहां पर हैं। ये आप लोगों की रैंकिंग है। जिसका भी नाम इसमें बहुत बढ़िया है और जिसका नाम नहीं है उसके लिए भी कोई दिक्कत समस्या नहीं है भाई। एक बार देखते हैं, लास्ट में चलते हैं यहाँ पे आकाश कुमार, अनिष्का सिंह, लवर बाई, पवन कुमार, पुष्पा, अर्चना, ये सारे, ठीक है। चलिए, जिसका नाम इसमें अच्छी बात है, जिसका नाम नहीं है कोई दिक्कत समस्या नहीं है, बस नाम आपका उस मेरिट लिस्ट में जरूर आना चाहिए जिस मेरिट लिस्ट में आपकी भर्ती होगी, ठीक है। चलिए, तो मिलेंगे आप सभी लोगों से मेरे भाई कल की क्लास में, कल सुबह आठ बजे करंट अफेयर की क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.